HELLO AND WELCOME friend, मेरा नाम है जावेद, आप देख रहे हैं HELPFULL Rasta YouTube channel. दोस्तों, इंडियन रेलवे 1 अक्टूबर से बहुत कुछ बदलने वाला है। इंडियन रेलवे 1 अक्टूबर से ट्रेनों की टाइमिंग में बदलाव करेगा और कौन-कौन सी ट्रेनों के किराए बढ़ने वाले हैं, इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आगे बढ़ने से पहले प्यार भरा रिक्वेस्ट, अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक और ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, आपको बता दूं, ट्रेन में सफ़र करने वाले लाखों लोगों के लिए ज़रूरी खबर है। भारतीय रेलवे 1 अक्टूबर से अपना नया टाइम टेबल जारी करने वाला है। रेलवे ने इसके लिए तैयारियां तेज कर ली है। नया टाइम टेबल जारी होने के बाद कई गाड़ियों के आगमन प्रस्थान में भी बदलाव हो जाएगा। रेलवे स्टेशन पर ट्रेन के पहुंचने का समय में भी बदलाव आ जाएगा। उत्तर रेलवे ने 24 ट्रेनों की कैटेगरी को बदलने की भी घोषणा की है। आपको बता दूं, भारतीय रेलवे हर साल की तरह इस साल भी अपना नया टाइम टेबल जारी करने की तैयारी कर चुका है। हालांकि पिछले साल कोरोना की वजह से टाइम टेबल जारी नहीं किया गया था। इस साल 1 अक्टूबर से फिर से नया टाइम टेबल जारी करने की पूरी तैयारी हो गई है। आपको बता दूं, नया टाइम टेबल जारी होने के बाद कई ट्रेनों के आगमन और प्रस्थान और स्टेशनों पर उनका हाल्ट आदि सब बदल जाएंगे। यानी 1 अक्टूबर के बाद से सफर करने का अगर आप सोच रहे हैं तो स्टेशन जाने से पहले ट्रेन की टाइमिंग आपको पता कर लेनी होगी। साथ ही साथ आपको बता दूं, जैसे जैसे कोरोना की रफ्तार घट रही है उसी के मुताबिक रेलवे की सर्विसेज पटरी पर लौट रही है। नया टाइम टेबल लागू होने के बाद किराए में भी बढ़ोतरी हो सकती है। वहीं नया टाइम टेबल लागू होने के बाद ट्रेनों की कैटेगरी भी बदल सकती है। वहीं उम्मीद की जा रही है 1 अक्टूबर से नया टाइम टेबल लागू होने के बाद रेल यात्रियों को राहत भी मिलेगी। पैसेंजर ट्रेनों के स्टेटस में भी बदलाव हो सकता है। इसके बाद ट्रेनों का परिचालन स्पेशल के बजाय जन शताब्दी सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेनों की कैटेगरी के साथ होगा। स्टेटस बदलने के साथ ट्रेनों का किराया भी बढ़ सकता है। हो सकता है कुछ ट्रेनों का किराया भी सस्ता कर दिया जाए। दोस्तों, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये अपडेट कैसा लगा ये भी बताइएगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching.